Gharelu Upay में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा जैन, बौद्ध और सिख धर्म में दिवाली का त्यौहार कैसे मनाते हैं। जी हाँ, आज को आज मैं आज मैं आपको बताने वाला हूँ। हिंदू धर्म तो दिवाली को मनाया ही जाता है, लेकिन जैन और सिख और बौद्ध धर्म में दिवाली का त्यौहार क्या कैसे मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है, अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें। दिवाली का त्यौहार हिंदू, जैन, बौद्ध और सिख धर्म का सम्मिलित त्यौहार है। संपूर्ण भारत में इसे मनाया जाता है। खुशियों को बढ़ाने और जीवन को के दुखों के अंधकार को मिटाने का यह त्यौहार दुनिया का सबसे अच्छा और सुंदर त्यौहार माना जाता है। इस त्यौहार को ईसा पूर्व 3300 वर्ष पूर्व से लगातार मनाया जा रहा है। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग भी इस त्यौहार को मनाते थे। इस दिन जहां भगवान राम श्रीलंका से लौटकर अयोध्या आए थे, वहीं बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध जब सत्रह वर्ष बाद अनुयायियों के साथ अपने गृह नगर कपिलवस्तु लौटे तो उनके स्वागत में लाखों दीप जलाकर दीपावली मनाई थी। साथ ही महात्मा बुद्ध ने अप्पो दीपो भव का उपदेश देकर दिवाली को नया आयाम प्रदान किया था। दूसरी ओर जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर महावीर स्वामी ने दिवाली के दिन ही बिहार के पावापुरी में अपना शरीर त्याग दिया था। कल्पसूत्र में कहा गया है कि महावीर निर्वाण के साथ जो अंत ज्योतिर सदा के लिए बुझ गई, आओ हम उसकी क्षतिपूर्ति के लिए बहिर्ज्योति के प्रतीक दिए जलाएं। तीसरी ओर सिख धर्म में इस पर्व के को प्रकाश के रूप में इसलिए मनाया जाता है क्योंकि अमृतसर में 1577 में स्वर्ण मंदिर का शिलान्यास हुआ था और इसके अलावा 1618 में दिवाली के दिन सिखों ने छठे गुरु हरगोविंद सिंह जी के बादशाह जहांगीर की कैद से कैद से जेल से ही रिहा किया गया था।
हिंदू सहित उक्त तीनों ही धर्मों में दिवाली का त्यौहार बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन में भी घरों की सफाई और रंग रंगाई करके चारों ओर दीपक जलाकर, रंगोली बनाकर और नए कपड़े पहनकर उत्सव मनाते हैं। इस दिन स्वादिष्ट पकवान और मिठाई बनाई जाती है। ईसा पूर्व चौथी शताब्दी में रचित कौटिल्य के अर्थशास्त्र से के अनुसार आमजन कार्तिक अमावस्या के अवसर पर मंदिरों और घाटों पर बड़े पैमाने पर दीप जलाकर दीपदान महोत्सव मनाते थे। साथ ही मशाले लेकर नाचते और पशु पशु खासकर भैंस और सांडों की सवारी निकालते थे। मौर्य वंश के सबसे चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने दिग्विजय का अभियान इसी दिन प्रारंभ किया था। इसी खुशी में दीपदान किया गया था। तो दोस्तों आ, मुझे पूरा विश्वास है कि आप जान गए होंगे कि हिंदू धर्म के अलावा जैन धर्म, बौद्ध धर्म और सिख धर्म में भी दिवाली क्यों मनाई जाती है और इसका क्या कारण है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और शेयर इसलिए किए करें अपने व्हाट्सएप, सोशल मीडिया की जो भी हैं, अगर ट्विटर है, फेसबुक है, जिस पर भी आप हैं वहाँ पर ज़रूर शेयर करें, ताकि आपकी तरह जो भी आपके फ्रेंड्स हैं अगर इस बात को जानना चाहते हैं कि हिंदू धर्म के अलावा जैन धर्म, बौद्ध धर्म और सिख धर्म में क्यों दिवाली मनाई जाती है तो वो भी जान सकें। इसलिए इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और दोस्तों, अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो इस कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर ज़रूर पूछें। और अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल gharelu upay अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर हम आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।